बैंगन और chicken pasta बनाने की विधि। pasta में एक और वैरायटी तो पहले गर्म पानी में pasta डालकर उबालेंगे। हमने मुसली pasta लिया है। अब सॉस के लिए जो है, गर्म पैन में ऑलिव ऑयल, बारीक कटा लहसुन, प्याज, हरा शिमला मिर्च भी डालकर दो बार चलाकर बैंगन के गोल कटे हुए टुकड़े भी डालकर सौटे करते हैं। इस बीच pasta भी तैयार है देखिए तो प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम इस बैंगन वाले पैन में बोनलेस चिकन डालेंगे, बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ। अब मिक्स हर्ब्स, नमक, लाल मिर्च पाउडर, टोमेटो प्यूरी और टोमेटो केचप भी डालकर मिलाते हैं। इसे हम बिल्कुल धीमी आंच पर दो मिनट के लिए पकाएँगे। इसके बाद अब इसमें बॉईल किया हुआ pasta, उबाला हुआ pasta वाला पानी भी डालकर बस दो मिनट के लिए पकाकर गैस बंद कर देते हैं। इसे प्लेट में निकालकर इस पर थोड़ा सा पार्मेजान चीज़ छिड़क कर पासली के साथ गार्निश कर गर्मा गर्म इसे खाएँगे।